मैं इसे ओपन का तो ये मैंने ये इसकी अंदर और टेस्ट। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है supplements villa family. जी हाँ, सिर्फ चैनल नहीं, सिर्फ पेज नहीं, परिवार है हमारा। और ये कहाँ गया हूं मैं? ये आ गया हूं मैं स्टॉक रूम में। और दोस्तों आज मैं आप ही की डिमांड पर एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाला हूं जो वजन नहीं बढ़ाएगा, वजन नहीं घटाएगा, मसल बिल्डिंग नहीं कराएगा, प्रोटीन नहीं है वो, मास गेनर नहीं है वो, वो है एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि आपकी मसल पंपिंग में हेल्प करेगा, आपकी वस्कुलरिटी बढ़ाएगा, आपकी फिजिकल परफॉर्मेंस इंक्रीज होगा, आपकी पंपिंग मेंटेन रहेगी। वो प्रोडक्ट के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और वो प्रोडक्ट है आपका अपना सिट्रुलिन। जी हां, सिट्रुलिन के बारे में हम पूरी चर्चा करेंगे, क्या होता है, कैसे यूज करना है, किसे लेना है, कब लेना है और इसके क्या फायदे हैं। सबसे बड़ी बात बता दूं, इसका नुकसान कुछ भी नहीं है और फायदे बहुत ज्यादा हैं। तो दोस्तों सिट्रुलिन के बारे में आज हम बात करेंगे। आप अगर कोई ऐसा प्रोडक्ट ढूंढ रहे हैं जो आपकी मसल पंपिंग, जैसे आप gym जा रहे हैं, आपने बाइसेप्स का वर्कआउट किया, आप देखेंगे gym में जब आप जाते हैं तो मसल एकदम से पंप हो जाती है, मतलब टाइट टाइट हो जाती है, बड़ा मजा आने लगता है। उसके बाद जब आप वर्कआउट ड्रॉप करते हैं तो मसल थोड़ी डाउन भी हो जाती है और प्लस में जो है जो स्टार्टिंग में पंपिंग आती है ना वो मेंटेन नहीं रह पाती ड्यूरिंग वर्कआउट भी। तो ये वो प्रोडक्ट है जो आपकी मसल पंपिंग को मेंटेन रखेगा, वस्कुलरिटी देगा। वस्कुलरिटी का मतलब होता है, जैसे आपने देखा होगा बाइसेप पे वो नसें से दिखने लगती है ना, बड़ी प्यारी सी लगती है, तो उसमें भी आपकी हेल्प करेगा, फिजिकल परफॉर्मेंस आपकी इंक्रीज कराएगा। और प्लस में आपको वर्कआउट छोड़ने के बाद, मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी कंप्लीट पंपिंग जो वर्कआउट के दौरान थी वो पूरी मेंटेन रहेगी, नहीं, पर कुछ पंपिंग आपको वर्कआउट के बाद में भी मेंटेन रह पाएगी। तो इसी के बारे में बात करेंगे, सिट्रुलिन के बारे में। सिट्रुलिन एक एमिनो एसिड होता है जो कि हमारी बॉडी में नाइट्रिक ऑक्साइड की सप्लाई करता है, जिससे ब्लड फ्लो बढ़ता है, एक्स्ट्रा पंपिंग आती है, हमारी मसल ग्रोथ में भी हेल्प होती है, क्योंकि आपको ही पता है कि हमारी मसल्स तक जो खाना पहुंचता है, जो ऑक्सीजन पहुंचती है, जो एमिनो एसिड की सप्लाई होती है, वो ब्लड फ्लो के थ्रू ही होती है, मतलब खून के जरिए ही होती है। तो जब आप किसी मसल को हिट कर रहे हैं और सिट्रुलिन की हेल्प से वहां पर ब्लड फ्लो इंक्रीज हो रहा है, तो आपको मसल ग्रोथ में भी हेल्प मिलेगी, क्योंकि वहां पर ज्यादा एमिनो एसिड जा पाएंगे, वहां पर आपको जो है ज्यादा ऑक्सीजन की सप्लाई हो पाएगी खून के जरिए, तो वहां पर आपको जो है एक्स्ट्रा मसल ग्रोथ में भी हेल्प मिलेगी। और ये आपकी फिजिकल परफॉर्मेंस इंक्रीज करेगा, क्योंकि वही वाली बात है कि जब ब्लड फ्लो बढ़ रहा है आपको एनर्जी ज्यादा महसूस हो पाएगी ड्यूरिंग वर्कआउट, तो आप जो है फिजिकल परफॉर्मेंस भी आप अपना बेटर परफॉर्म कर सकते हैं, वो भी आपकी इंक्रीज हो जाएगी। ये आपको लेना कब होता है? ये आपको अपनी एक्सरसाइज करने से पहले लेना है। वैसे इसका कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं होता है, पर एक्सरसाइज करने से पहले आप लें और वार्म अप के बाद, लाइक जैसे आप gym में गए हैं, gym में जाने के बाद आपने थोड़ा सा वार्म अप किया, देन गुनगुने पानी में इसको घोला और पी लिया, एक बार में पी लिया। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है और कोई भी फिजिकल वर्कआउट करने वाला, पर स्पेशली मैं इसे रिकमेंड करूंगा जब आप वेट ट्रेनिंग करेंगे, मसल पंपिंग आपको जब चाहिए तब आप इसे ले सकते हैं। ये काम कैसे करता है अंदर जाके वो भी मैं बता देता हूं। देखिए सिट्रुलिन जो होता है, जैसे मैंने बताया एमिनो एसिड होता है, जब हम इसे लेते हैं तो हमारी बॉडी इसको पहले आर्जिनिन में कन्वर्ट करती है। आर्जिनिन आपको पता है कि हमारी बॉडी में एक नॉन एसेंशियल एमिनो एसिड होता है जो मतलब हमारी बॉडी खुद बनाती है। सिट्रुलिन को पहले आर्जिनिन में कन्वर्ट करेगी, देन उसका यूटिलाइज करती है। और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा आपको कि अगर आप सप्लीमेंट ले रहे हैं आर्जिनिन या सिट्रुलिन में से कोई आप लेना चाह रहे हैं तो सिट्रुलिन बेटर होता है, क्योंकि सिट्रुलिन पहले आर्जिनिन में कन्वर्ट होगा, देन वो नाइट्रिक ऑक्साइड में कन्वर्ट करती है हमारी बॉडी, और जो हमारी बॉडी खुद का आर्जिनिन का यूटिलाइज करती है वो बाहर सप्लीमेंट वाले आर्जिनिन का यूटिलाइज नहीं कर पाती, तो इसलिए सिट्रुलिन बेटर ऑप्शन है। और यहां पर मैं इसे आपको ओपन करके भी दिखाऊंगा। और सबसे बड़ी बात इसमें पता है क्या है, सबसे बड़ी बात यह है कि ये आपका बहुत ही सस्ता सप्लीमेंट है और बहुत असरदार सप्लीमेंट है। मैंने बताया फिजिकल परफॉर्मेंस इंक्रीज करेगा, मसल पंप देगा, वस्कुलरिटी में आपकी हेल्प करेगा, मसल ग्रोथ में आपकी हेल्प करेगा और नुकसान इसका कुछ है नहीं। प्लस में एक्सरसाइज करने के बाद में ये आपकी कुछ पंपिंग मेंटेन भी करेगा, कुछ ध्यान रखना एज इट इज नहीं रह पाएगी। तो सिट्रुलिन STAR X NUTRITION का। और चलिए मैं इसको ओपन करके आप दिखाता हूं, टेस्ट भी मैं आपको करके दिखाऊंगा कि इसका कैसा टेस्ट होता है। यहां पर ये मैंने पानी और गिलास पहले ले लिया है। और आप इसे कैसे ले सकते हैं, आप इसे नॉर्मल पानी में ले सकते हैं, गुनगुने पानी में, जूस वगैरह में भी ले सकते हैं, पर जूस वगैरह में ना ले तो बेटर ऑप्शन है, क्योंकि मतलब जूस का भी टेस्ट खराब कर देगा ये, क्योंकि मैंने लिया हुआ है और मैं अभी भी जो है सिट्रुलिन यूज कर रहा हूं। तो यहां से मैं इसे ओपन कर लेता हूं। STAR X NUTRITION का सिट्रुलिन बेस्ट है और सबसे बड़ी बात है कि बहुत ही सस्ता है। जब मैं आपको इसके प्राइस बताऊंगा तो आपका दिल खुश हो जाएगा। तो STAR X NUTRITION का सिट्रुलिन मसल पंपिंग के लिए बेस्ट प्रोडक्ट है आपका। तो ये रहा। अब मैं इसको जो है यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, इसकी यहाँ से सील हटा लेते हैं हम और इसको घोल के मैं आपको दिखाऊंगा। एक्सरसाइज करने से पहले लेना है आपको, वार्म अप करने के बाद जब आप gym में चले जाएं देन उसके बाद में अपना जो है वार्म अप वगैरह करने के बाद गुनगुने पानी में आप इसे ले लें। सील काफ़ी टाइट दी हुई है क्योंकि मॉइस्चर वगैरह नहीं जाना चाहिए इसके अंदर। तो ये देख रहे हैं आप, ये मैंने ओपन कर लिया है सिट्रुलिन। लेना कितना होता है वैसे जो कंपनी जो रिकमेंड कर रही है वो कंपनी कह रही है जी इसकी जो आपको एक स्कूप लेनी है, मतलब दो हज़ार एम जी, दो ग्राम लेना है आपको एक बार में। और ये टोटल है आपका तीन सौ ग्राम, दो ग्राम के हिसाब से मतलब पता है कितने चलेगा ये, डेढ़ सौ दिन चलेगा यार। छोटी सी स्कूप आएगी क्योंकि दो ग्राम की स्कूप है, तो ये इसकी स्कूप निकलेगी इसके अंदर। तो आपको ये, अगर आप बिगिनर हैं, पहली बार ले रहे हैं तो दो ग्राम बहुत है, पर अगर आप मतलब जो है इंटरमीडिएट एडवांस स्टेज में तो आप इसको चार ग्राम भी ले सकते हैं। मैं पर्सनली इसे चार ग्राम यूज करता हूं। तो चलो मैं अब इसे यहां से इसमें डाल लेता हूं एक स्कूप, एक ही स्कूप मैं आपको डाल के दिखाऊंगा। और ये रहा supplements villa का लीक प्रूफ शेकर, ये मैंने डाल लिया इसके अंदर, ये डाल लिया। अब इसको कर लेता हूं मैं मिक्स। और ये व्हाइट कलर का होता है और टेस्ट खट्टा होता है इसका। आपने भी पढ़ा होगा ना आठवीं दसवीं की साइंस में कि अम्ल होते हैं खट्टे और क्षार होते हैं कड़वे, तो ये अम्ल ही है, तो खट्टा है ये। फ्लेवर इसमें होता नहीं है कुछ, फ्लेवर्ड सिट्रुलिन नहीं आते हैं, तो बिल्कुल खट्टा है यार। तो सिट्रुलिन मॉलेट, तो सिट्रुलिन पाउडर आप यूज कर सकते हैं अपनी एक्स्ट्रा मसल पंपिंग के लिए। तो चलिए मैं इसे पी जाता हूं। वैसे मैं एक्सरसाइज करने से पहले आज ले चुका हूं अपना चार ग्राम, पर कोई नहीं, थोड़ा सा और सही।
और ये सिट्रुलिन आर्जिनिन वगैरह जो है काफ़ी बार मेडिकल कंडीशंस में भी यूज़ होते हैं। लाइक जैसे आ, किसी को लीवर डिटॉक्स करना है या किडनी वॉश आउट में यूज़ किया जाता है ये। बहुत तरीके से इसको जो है यूज़ करते हैं डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं काफ़ी चीज़ में। तो ये है आपका सिट्रुलिन और अब मैं बता देता हूँ उसका प्राइस और ध्यान रखेंगे जब आप इसे बंद करेंगे तो अच्छे से आपको टाइट करके बंद रखेंगे क्योंकि मॉइस्चर गया तो फिर जमने लगता है। तो अगर मैं इसके प्राइस की बात करता हूँ एमआरपी दिया हुआ है उनतीस सौ निन्यानवे रुपए बट supplements villa पर इसका जो सेलिंग प्राइस है वो है आपका मात्र और मात्र अठारह सौ रुपए। अठारह सौ रुपए में डेढ़ सौ दिन चलने वाला सप्लीमेंट, इससे सस्ता क्या होगा? मतलब पांच महीने चलेगा पर मंथ की इसकी जो एवरेज आएगी ना, मोस्ट आपकी तीन सौ साढ़े तीन सौ के अराउंड आएगी इसकी एवरेज आएगी पर मंथ, मतलब तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपए में एक महीने का आपका जो है काम चलेगा यार। दोस्तों बताइए इससे ज्यादा सस्ता सप्लीमेंट कुछ हो सकता है और इससे ज्यादा काम का सप्लीमेंट कुछ हो सकता है? नहीं हो सकता। तो आप इसे परचेज करें एक्स्ट्रा मसल पंपिंग के लिए, फिजिकल परफॉर्मेंस इंक्रीज करने के लिए, और जो है मसल ग्रोथ में भी इनडायरेक्टली हेल्प करेगा। मेल फीमेल कोई भी इसे ले सकता है, तो आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर कैसे करना है ये मैं बता दूं। ऑर्डर करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, आप डायरेक्ट व्हाट्सएप करो, कॉल करो, व्हाट्सएप करेंगे तो जल्दी रिप्लाई मिलेगा। और दूसरा तरीका है कि आप supplements villa dot com visit करो। Supplements villa dot com visit करेंगे तो आपको सारी की सारी फैसिलिटीज आपको मिलेंगी, like debit card, credit card, cash on delivery. या फिर आप तीसरा तरीका भी अपना सकते हैं, वो है ऑफलाइन आउटलेट्स विजिट करना। जहां जहां हमारे ऑफलाइन आउटलेट्स हैं, आपके अपने आउटलेट्स हैं, फ्रेंचाइजी बेस वाले नहीं, आपके अपने, वहां पर आप विजिट कर सकते हैं। जैसे आप दिल्ली कालका जी जा सकते हैं, पलवल हरियाणा जा सकते हैं, मथुरा उत्तर प्रदेश जा सकते हैं, मेरठ उत्तर प्रदेश जा सकते हैं, कानपुर उत्तर प्रदेश जा सकते हैं, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश जा सकते हैं, अलीगढ़ उत्तर प्रदेश जा सकते हैं, आप जयपुर राजस्थान जा सकते हैं, गुरुग्राम हरियाणा जा सकते हैं। तो ये सारे आउटलेट्स लोकेशन आप डालेंगे गूगल मैप पर तो आपको मिल जाएगी। पर ध्यान रखें, आप अगर सिर्फ supplements villa डालेंगे तो पलवल वाला आउटलेट दिखाएगा जो कि हमारा पहला आउटलेट है, और उसके बाद आपको डालना पड़ेगा मथुरा जाना है तो supplements villa Mathura, supplements villa Meerut, supplements villa Delhi, तो आपको पूरी लोकेशन मिल जाएगी। तो वहां भी जाकर आप इसे ले सकते हैं। तो मैंने इसको कैसे यूज करना है, क्या फायदे हैं, सब कुछ बता दिया है। फिर भी कुछ रह गया है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो सिट्रुलिन बेस्ट सप्लीमेंट है मसल पंपिंग के लिए, ऑर्डर करो। कुछ भी समझना है पूछो। अगली वीडियो किस प्रोडक्ट के ऊपर देखना चाहते हो वो भी बताओ कमेंट करके, क्योंकि आप ही की डिमांड पर वीडियोस में बनाऊंगा। वीडियो चलेगी तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। आज को अगली बार मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।